नमस्कार मित्रों, आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत है Satya Dharm Gyan youtube channel पर। दोस्तों, आज का यह वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे किसी को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए, दीवाना बनाने के लिए, जो आपसे दूर जा रहा है उसे अपने पास लाने के लिए, प्रेम को आकर्षित करने के लिए आपको कौन सा उपाय करना है। और इसके लिए जो उपाय हम आपको बताएंगे इसमें आपको एक चीज को प्रतिदिन लगाना है, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो आपके आकर्षण शक्ति को बढ़ाने का काम करती हैं। अगर आप कुछ चीज़ों को मिश्रित करके प्रतिदिन लगाते हैं तो इससे आप अपने आकर्षण शक्ति को बढ़ा सकते हैं। और हम जो चीज़ आपको बताएंगे इससे आपका आकर्षण बहुत ही तेज़ी से बढ़ने लग जाएगा। तो पूरा उपाय जानने के लिए वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए और ध्यान से सुनते रहिए। मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए ताकि आपको रोजाना ऐसे ही खास जानकारियां मिलती रहे। और अगर आप हमसे अपना कुंडली दिखवाना चाहते हैं या फिर किसी भी समस्या का समाधान पाना चाहते हैं तो वीडियो के अंदर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारा नंबर मिल जाएगा। आप दो सौ रुपये की फीस दे करके डायरेक्ट फ़ोन कॉल के थ्रू हमसे परामर्श ले सकते हैं। हम बिल्कुल आपकी समस्या का समाधान करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो आइए अब उपाय की तरफ आगे बढ़ते हैं, सीधा टॉपिक पर आते हैं और जानते हैं कि अपने आकर्षण को बढ़ाने के लिए आपको ऐसी कौन सी चीज़ लगानी है जिससे कि सामने वाला व्यक्ति बहुत ही जल्दी आपकी तरफ आकर्षित हो और आपका प्रभाव बढ़े। क्योंकि आकर्षण का बढ़ना और आकर्षण का बढ़ते रहना हर उम्र में जरूरी होता है। क्योंकि कई बार हम यह सोचते हैं कि आकर्षण शक्ति जो होती है वह जवानी के दिनों में ही ज़्यादा बेहतर होती है, बीस से पच्चीस की उम्र में आकर्षण शक्ति बढ़नी चाहिए, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपका आकर्षण आपकी उम्र के साथ साथ भी बढ़ते रहना चाहिए, यह आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर आपकी उम्र अभी तीस साल है, चालीस साल है या इससे अधिक भी है तो भी आपका आकर्षण बढ़ते रहना चाहिए। क्योंकि आकर्षण का मतलब केवल यही नहीं होता कि किसी को अपना दीवाना बनाना, किसी को प्रेम में डालना या जो दूर जा रहा है उसे वापस लाना। इसके अलावा भी अगर आप कोई बिजनेस व्यापार करते हैं, कहीं जॉब करते हैं या कोई भी ऐसा काम करते हैं जहां लोगों के सामने आपको अपना टैलेंट दिखाना होता है या कोई भी प्रोडक्ट बेचना होता है, तब भी आपको अपना आकर्षण बढ़ाते रहना चाहिए। क्योंकि जब सामने वाला कस्टमर या क्लाइंट आपकी तरफ अट्रैक्ट नहीं होगा, आपकी तरफ आकर्षित नहीं होगा, आपसे खुश नहीं होगा, तब तक आपका काम नहीं चलेगा। इसीलिए हर उम्र के साथ साथ आकर्षण बढ़ते रहना बहुत जरूरी है। तो अपनी अट्रैक्शन को, अपनी आकर्षण क्षमता को बढ़ाने के लिए आपको क्या करना है, आकर्षण के ही कुछ चीजों का आपको मिश्रण करना है और इसे लगाना है। तो आपको क्या लगाना है आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको लेना है एक पान का पत्ता, जो खाने वाला पान होता है, उसी पान का आपको पत्ता लेना है, उसका आपको पाउडर बनाना है। इसका पाउडर बनाने के लिए आप मिक्सर ग्राइंडर का इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई भी ऐसी चीज का इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे वह पाउडर बन जाए। तो आपको पान का पत्ता लेना है, लाल चंदन का पाउडर लेना है और थोड़ा सा केसर लेकर के इन सभी चीजों को मिक्स करके पाउडर बना लेना है और इसमें आपको गुलाब जल डाल करके इसका लेप बना करके किसी भी डिब्बे में भरकर रख देना है और इसका तिलक आपको अपने माथे पर रोजाना लगाना है और अपने कान के पीछे भी एक छोटा सा तिलक लगाना है। इस प्रयोग को आप किसी भी दिन से शुरुआत कर सकते हैं, लेकिन खास करके शुक्रवार के दिन इसको शुरुआत की जाए तो यह बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है, क्योंकि शुक्रवार का जो दिन होता है वह शुक्र ग्रह को समर्पित माना जाता है और शुक्र ग्रह जो होते हैं वह प्रेम के, अट्रैक्शन के, आपके पर्सनालिटी के कारक ग्रह माने जाते हैं। तो शुक्रवार के दिन इसकी शुरुआत कीजिए और प्रतिदिन तिलक लगाइए, भले ही छोटा सा ही तिलक लगाइए, लेकिन लगाना जरूर प्रारंभ कर दीजिए। आपको इसका बहुत ही ज्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। तो मित्रों, आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।